मस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मिनिंग्स ओफ नेम्स में आज की इस वीडियो में हम लोग हंसूजा नाम करते क्या होता है हंसूजा नाम की लड़कियों के उनके रासी फल के बारे में हम लोग जानेंगी दोस्तों इससे पहले एक वीडियो को सुरू करूँ आप वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको डेली ऐसे नया वीडियो देखने का मौका मिले चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं और हंसुजा नाम का अर्थ जानते हैं दोस्तों हंसुजा नाम का जो अर्थ होता है वह चलिए मैं बता दू हंसुजा नाम का अर्थ लक्षमी होता है यानि कि हम लोग लक्षमी को हंसुजा कहते हैं और बात कर लेते हैं हंसुजा नाम की लड़कियों के उनके लखी नंबर के बारे में तो इनका जो लखी नंबर होता है वो 5 होता है और दोस्तों बात कर लेते हैं इनके फिल धर्म होता है यहां दोस्तों और फिर अगला जो है वो है रासी के बारे में इनका जो रासी होता है वो करक रासी होता है और यानि कि इनका करक रासी में इनका नाम होता है और सूब रंग के बारे में बात करें तो इनका जो सूब रंग होता है वो सफेद हलका नीला होता है ज ग्रह स्वामी की बात कर ले तो इनका जो ग्रह स्वामी होता है वो चंद्रमा होता है और मित्रे रासी के बारे में बात कर ले तो इनका जो मित्रे रासी होता है वो वरिशब, कन्या और मीन रासी होता है और जैसे कि मैं बता दू रासी की अगर हम लोग संपूर्ण जानकारी अगर मैं बता दूँ तो करक रासी के स्वामी गुरह चंद्रमा है भगवान संकर को रासी का अराधे देव माना जाता है इन नाम के लड़कों के पाचन तंत्र से जुड़ी रोगों की समस्याओं से बनी रहती है इन नाम के लड़के के दिल की सम्यास्याओं से जुड़े रहते हैं जियां दोस्तों तो ये कुछ खास बाते थी जो की इस नाम से रिलेटेड था दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप लोग वीडियो को लाइक और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिल जाए दोस्तों और वीडियो को जाता से जादा अपने दोस्तों के पास सेर करिये ताकि हमें भी थोरा सब्सक्राइब कर दिए तब तक मिलते हैं अगले नए वीडियो में किसी खास नाम और अर्फ के साथ तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद